एवरीवन, मैं महेंद्र पांडे आप लोगों का अपने YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए अपने Computer basic course में जो मैं ट्रिपल सी से रिलेटेड स्पेशल क्लासेस प्रोवाइड कर रहा हूं, उसी क्रम में मैं आज आप लोगों के लिए LibreOffice Impress की वीडियो लेकर के आया हूं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को देखने से पहले हमारी लास्ट वीडियोज़ जो लिब्रे ऑफिस पर ही बनी हुई है, वर्ड प्रोसेसिंग के लिए जो हमने लिब्रे ऑफिस राइटर की वीडियो बनाई हुई है तथा स्प्रेडशीट के लिए जो लिब्रे ऑफिस कैल की वीडियो बनाई है उसको जरूर आप देख लें। वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा, वहां से प्राप्त कर सकते हैं, या मेरे channel Kci Tally Specialist को ओपन करें और वहां प्लेलिस्ट में आप Computer basic course की प्लेलिस्ट को ओपन करेंगे तो सारी वीडियोज स्टेप बाय स्टेप आपको मिल जाएंगी। यहाँ तक कि पूरा ट्रिपल सी का सिलेबस उस पर मिल जाएगा और सारी वीडियोज यदि आप क्लियरली पढ़ लेते हैं तो फिर ट्रिपल सी में आपको पास होने से कोई रोक नहीं सकता है, और एक अच्छे ग्रेड के साथ। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस, इस वीडियो में आप लोगों को मैं LibreOffice Impress का कंप्लीट नॉलेज दूंगा। It means file name extension से लेकर के विंडो का कंप्लीट नॉलेज तथा इस विंडो से हम क्वेश्चंस आंसर को कैसे तैयार करें वो भी तरीका मैं पूरा बताऊंगा आप लोगों को, तथा कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स के बारे में भी मैं डिस्कस करूंगा। वैसे ट्रिपल सी से रिलेटेड मैं कंप्लीट सिलेबस से जो शॉर्टकट्स बनते हैं उसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या प्लेलिस्ट के माध्यम से आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है because आपके ट्रिपल सी सिलेबस में जो प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन है LibreOffice Impress, उसका मैं कंप्लीट नॉलेज दूंगा। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसको बिना स्किप किए आप लास्ट तक देखें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, because जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ अपलोड होंगी वो आपको प्राप्त होती रहेंगी। और प्रत्येक वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें तथा यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट के द्वारा हमें ज़रूर बताएं। तो चलिए हम देखते हैं LibreOffice Impress. देखें लिब्रे ऑफिस, आज का मेरा टॉपिक है LibreOffice Impress. आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट नॉलेज लिब्रे ऑफिस का दूंगा। जैसे आप देख पा रहे हैं file name of LibreOffice Impress presentation होता है इसका फाइल नेम, जबकि इसका अब जब आप सेव एज टाइप जिसे हम बोलते हैं ओडीएफ प्रेजेंटेशन, ओडीएफ प्रेजेंटेशन का मतलब होता है open document format presentation, because LibreOffice का जो एक यूनिक एक्सटेंशन है ओडीएफ होता है, ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। इसके बारे में मैं काफ़ी डिस्कस कर चुका हूँ अपनी पिछली वीडियोज़ में। और जो फाइल एक्सटेंशन होता है dot O D P, it means जो हम LibreOffice Impress में कोई भी फाइल सेव करते हैं तो डॉट ओ डी पी फॉर्मेट में वो सेव होता है, इसलिए इसका फाइल एक्सटेंशन है डॉट ओ डी पी। इसके इससे रिलेटेड कुछ most important question and answer हम डिस्कस करेंगे लास्ट में, तो इसलिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और लास्ट तक वीडियो देखेंगे तभी आपको कंप्लीट नॉलेज हो पाएगा। और इसी में मैं आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स भी बताऊंगा इम्प्रेस से रिलेटेड। तो चलिए देखते हैं LibreOffice Impress. आप देख पा रहे हैं ये विंडो आपके सामने अवेलेबल है और सबसे ऊपर जैसे कि पिछली वीडियोस में आप देखते आए हैं किसी भी एप्लीकेशन के टॉप में ही उसका टाइटल बार होता है, टाइटल मतलब होता है शीर्षक और बार मतलब होता है पट्टी। जिस पट्टी पर शीर्षक प्रेजेंट होता है, उपस्थित होता है, उसे हम टाइटल बार कहते हैं। टाइटल बार को पहचानने का एक यूनिक सा तरीका है। इसका जो आइकन होता है उसे हम कंट्रोल टूल्स भी कहते हैं। कंट्रोल टूल बॉक्स, अगर हम यहाँ क्लिक करते हैं तो कंट्रोल टूल बॉक्स आ जाता है। इसमें कुछ कंट्रोल टूल्स होते हैं जिससे अपने एप्लीकेशन को हम कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट नेम होता है या जो एप्लीकेशन आपने ओपन कर रखा है उसका नाम होता है, और राइट कॉर्नर पे कंट्रोल टूल्स होते हैं जिनके माध्यम से मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, रिस्टोर, क्लोज हम कर सकते हैं। और टाइटल बार के जस्ट नीचे आप देख पा रहे हैं मेनू बार है। मेनू बार के बारे में बता चुका हूं। और मेनू विंडो में जो कुछ भी हम कर सकते हैं इन्हीं मेनू ऑप्शंस की मदद से कर सकते हैं। तो जिस पट्टी पर मेनू ऑप्शंस प्रेजेंट होते हैं उस पट्टी को हम मेनू बार कहते हैं। उसके जस्ट नीचे ये आपको मैं पार्ट ऑफ विंडो के बारे में बता रहा हूँ, because part of window जो ये यूज़र डिफाइंड विंडो, जो डिफ़ॉल्ट विंडो आती है उसको मैं बता दे रहा हूँ, जबकि इसमें हम बहुत सारे टूल बार प्रेजेंट एब्सेंट कर सकते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया भी कि इसका फाइल नेम होता है प्रेजेंटेशन, और प्रेजेंटेशन कोई भी बनती है तो स्लाइडों के कॉम्बिनेशन, जब स्लाइडों के ग्रुप को ही हम प्रेजेंटेशन कहते हैं। और प्रेजेंटेशन मतलब होता है प्रस्तुतिकरण। किसी दृश्य को, किसी विषय को व्यक्त करने के लिए जो हम एनिमेटेड स्लाइडें प्रेजेंट करते हैं टुकड़े में, उसको हम उसके हर एक स्टेप्स को क्लियरली समझाते हैं स्लाइडों की मदद से। और जब हम एक दृश्य या एक सब्जेक्ट को कंप्लीट डिफाइन करने के लिए जितनी भी स्लाइडों का इस्तेमाल करते हैं उसे हम प्रेजेंटेशन कहते हैं। और एक complete slide, it means starting to ending जो स्लाइडें हम यूज़ करते हैं किसी भी दृश्य के बारे में या किसी विषय को प्रस्तुत करने के लिए, उसके इंट्रोडक्शन से कंक्लूजन तक जितना भी हम स्लाइड यूज़ करते हैं वो कंप्लीट एक प्रेजेंटेशन कहा जाता है। उस दृश्य को उस प्रेजेंटेशन के माध्यम से हम व्यक्त कर सकते हैं। तो LibreOffice Impress का फाइल नेम प्रेजेंटेशन होता है। जैसा मैंने आपको बताया कि जो सेव एज टाइप होता है ओडीएफ प्रेजेंटेशन बोलते हैं, because ODF जो है लिब्रे ऑफिस का एक यूनिक एक्सटेंशन है ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, और ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट के अंतर्गत हम प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, तो इसलिए इसको हम ओडीएफ प्रेजेंटेशन भी कहते हैं। उससे इसका फाइल नेम प्रेजेंटेशन और फाइल एक्सटेंशन डॉट ओडीपी होता है, because जो LibreOffice Impress में फाइल सेव करते हैं वो डॉट ओडीपी एक्सटेंशन फॉर्मेट में सेव हो जाती है। तो जैसा मैंने बताया ये आपका टाइटल बार है, उसके जस्ट नीचे आपका मेनू बार है, और ये आपका स्टैंडर्ड टूल बार है जिसे स्टैंडर्ड बार भी कहते हैं। उसके जस्ट नीचे आप देखें तो यहाँ आपका एक ड्राइंग टूल बार है, जहाँ से हम ड्राइंग के ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ से कोई भी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। और नीचे हम आएंगे तो आप देख पा रहे हैं एक आपका नेविगेशन पैन है, या इसे स्लाइड आउटलाइन भी बोलते हैं। स्लाइड का शॉर्टर व्यू आपके सामने यहाँ प्रेजेंट हो जाता है, आउटलाइन व्यू बोलते हैं इसे हम। और ये है आपका मेन स्लाइड।
स्लाइड व्यू है, यहाँ पर रूलर भी प्रेजेंट होता है। अगर हम उसको प्रेजेंट एब्सेंट करना चाहें तो आप देखें रूलर भी रहता है यहाँ पर, लेकिन अगर इसे हम हटाना चाहते हैं तो व्यू से जा कर के हटा सकते हैं। रूलर से स्लाइड को हम माप कर व्यवस्थित कर सकते हैं। तो ये आपका हो गया स्लाइड आउटलाइन। ये है आपका रूलर, हमने बताया आप लोगों को ये हॉरिजॉन्टल रूलर है और ये वर्टिकल रूलर है और ये स्लाइड है आपका। और जब एक से ज़्यादा स्लाइडें किसी दृश्य को स्टार्टिंग टू एंडिंग व्यक्त करने के लिए जो स्लाइडों का मिक्सअप होता है, जो स्लाइडों का ग्रुप होता है, उसी को हम प्रेजेंटेशन कहते हैं। आप राइट साइड में देखें तो ये आपका स्क्रॉल बार है जिसे हम वर्टिकल स्क्रॉल बार कहते हैं और इसके जस्ट राइट में आपका साइड बार होता है। साइड बार किसी भी एप्लीकेशन में जो हम काम करते हैं लिब्रे ऑफिस का, चाहे राइटर हो, कैल्क हो या इम्प्रेस हो, उसके एक्टिव विंडो पर जब हम कोई भी वर्क करते हैं तो उससे रिलेटेड जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शंस होते हैं, जैसे हम प्रॉपर्टी चेक कर सकते हैं या उससे रिलेटेड जो फॉर्मेट्स दे सकते हैं, वो आपके साइड बार में रिप्रेजेंट रहता है। जस्ट नीचे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक और स्क्रॉल बार मिलेगा जिसे हम हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार बोलते हैं और इसे हम वर्टिकल स्क्रॉल बार बोलते हैं। आप नीचे आएंगे देखेंगे ये आपका स्टेटस बार है और स्टेटस हाईलाइट करता रहता है जो भी वर्क आप कर रहे होते हैं। जैसे यहाँ हम किस स्लाइड पर हैं, आप देख पा रहे हैं यहाँ किस स्लाइड पर हैं, स्लाइड वन ऑफ वन, चूँकि एक ही स्लाइड इसमें बनी हुई है तो वन ऑफ वन बता रहा है। एलिजेरिन इसका क्या है, ये जो या मास्टर्स इफेक्ट है, जो इसमें स्लाइड का जो इफेक्ट है एलिजेरिन इफेक्ट लगा हुआ है और इसका जो डायमेंशन वो यहाँ पर शो कर रहा है। इंग्लिश जो लैंग्वेज यूज़ हो रही है वो यहाँ पर शो कर रहा है। और ये है आपका शिफ्ट करने के लिए फिट स्लाइड का एक ऑप्शन है। यहाँ पर डायरेक्टली अगर स्लाइड में हमने कोई भी जूम किया हुआ है तो हम फिट स्लाइड करना चाहते हैं, यहाँ क्लिक कर देंगे, फिट स्लाइड हो जाएगी। और ये जूम स्लाइडर है आपका। जूम स्लाइडर में मिनिमम जूम, देखिए अभी तक आपने राइटर में देखा तो राइटर में जूम अलग था, 20 मिनिमम था और मैक्सिमम 600 था। आपने कैल्क में देखा मिनिमम 20 था और मैक्सिमम 400% था। और आप इम्प्रेस में देखेंगे तो जूम मिनिमम है आपका 5% और मैक्सिमम जूम जो होता है वो 3000 होता है। मैक्सिमम जूम कितना होता है, 3000। जूम स्लाइडर पर आप देख पा रहे हैं 3000 होता है। तो मैक्सिमम, ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है इम्प्रेस में, जूम, मिनिमम जूम और मैक्सिमम जूम क्या होता है। तो मिनिमम जूम होता है 5% और मैक्सिमम जूम होता है 3000। तो इसको आप ज़रूर याद करें। देखिए हम क्वेश्चंस आपको तो लास्ट में कुछ बताएंगे ही, बट ऐसे आप बहुत सारे क्वेश्चंस को तैयार कर सकते हैं। उसके नीचे आपका है टास्क बार। मैंने आपको बताया था जो डिफ़ॉल्ट पोजीशनिंग है टास्क बार नीचे ही होता है, हर एक एप्लीकेशन के डाउन साइड में ही टास्क बार होता है। तो ये हो गया आपका part of window. Part of window आपने देख लिया। अब हम देखते हैं कि हम जो ऑप्शंस, चूँकि एक एक ऑप्शन को पढ़ाना टाइम बहुत लगेगा और बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, तो मैंने जो एक ट्रिक बताया, because हमें ट्रिपल सी सिलेबस के अकॉर्डिंग इसकी पढ़ाई करनी है, उसी के लिए मैं ये वीडियो आप लोगों को दे रहा हूँ। हालांकि ऐसा नहीं है कि एक बार में ही इसको सब देख लिया बस हो गया तैयारी, इसको पढ़ना पड़ता है, इसका कंप्लीट नॉलेज लेने के लिए फिर एक वीडियो में इस बहुत ही बड़ा वीडियो बन जाएगा अगर आपको कंप्लीट एक एक स्टेप बताया जाए, because जो ट्रिपल सी का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको इसको बता रहा हूँ। तो आप देखें मीनू बार के बारे में ही हमें नॉलेज लेना होता है। हालांकि जो स्टैंडर्ड टूल बार है और ड्राइंग टूल बॉक्स है आपका, स्टैंडर्ड टूल बार उन्हीं मीनू बार के ऑप्शंस जो हैं वहाँ सिंबल्स में प्रोवाइड किए गए हैं। जैसे यहाँ से हम न्यू फाइल ले सकते हैं और फॉर्मेट चेंज करके हम अलग-अलग जो अलग-अलग एप्लीकेशन है आपका वर्ड प्रोसेसर या spreadsheet, presentation, drawing, formula, database, हम कोई भी यहाँ से प्रेजेंट कर सकते हैं। हम न्यू यहाँ से करा सकते हैं, अलग-अलग फाइल हम ले सकते हैं। आप जानते हैं कि लिब्रे ऑफिस के अंतर्गत कई सारे एप्लीकेशन होते हैं, जैसे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है आपका, स्प्रेडशीट है आपका, इम्प्रेस है, ड्राइंग है, फार्मूलाज है, तो हम यहाँ से डायरेक्टली चेंज कर सकते हैं। कहने का मतलब यहाँ से डायरेक्ट हम टॉगल कर सकते हैं। यहाँ से हम ओपन करके डेस्टिनेशन पॉइंट पे जाएं और वहाँ से हम कंप्यूटर में कहीं भी किसी भी लोकेशन में फाइल सेव है तो ओपन कर सकते हैं। इसी तरीके से सेव हम यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से हम पीडीएफ में एक्सपोर्ट करते हैं। मैंने आपको बताया था कि लिब्रे ऑफिस में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, किसी भी फाइल को हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में, because एक ओपन सोर्स एप्लीकेशन है जो ऑनलाइन अगर हम कोई भी फाइल इसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो पीडीएफ फॉर्मेट में इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और जिस स्लाइड या फाइल पर हम काम कर रहे हैं उसको हम यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, कट, कॉपी, पेस्ट, ये सारे ऑप्शंस आपके मेनू बार से रिलेटेड हैं, तो इसको आप चेक कर लीजिएगा। और यहाँ आपका ड्राइंग टूल बॉक्स है। ड्राइंग टूल बॉक्स, जैसे ड्राइंग मतलब होता है कुछ भी हम आर्ट करते हैं, चित्रकला करने को हम चित्रकला को ड्राइंग बोलते हैं। तो यहाँ से हम कोई भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, उसमें हम कलर फिल कर सकते हैं, उसका लाइन कलर फिल कर सकते हैं, उसमें हम कर्व लगा सकते हैं, पॉलीगन वगैरह ला सकते हैं। कुछ ऑटो शेप्स हैं, स्माइलीज हैं, ऑटो शेप्स हैं, एरोज ऑप्शन है, कुछ बैनर्स हैं, क्लाउड्स हैं, इस तरह से ऑप्शंस हम प्रेजेंट कर सकते हैं। और उसमें जितना हम ड्राइंग करना चाहें, उसमें जो भी इफेक्ट प्रोवाइड करना चाहें तो ड्राइंग टूल बॉक्स की मदद से हम कर सकते हैं। स्लाइड बार में मैंने बताया आपको, स्लाइड बार में जो स्लाइड हम जितनी भी स्लाइडें प्रेजेंट करके रखेंगे वो आपका स्लाइड आउटलाइन में शो होता रहेगा। वैसे इसे हम नेविगेशन पैन भी कह सकते हैं। रूलर है आपका, रूलर से हम मार्जिन वगैरह या फिर उसका इंडेंट की सेटिंग कर सकते हैं, अपने स्लाइड को हम मेज़र कर सकते हैं। बॉटम में आप देखें आपका ये स्क्रॉल बार है, उसमें एलिवेटर, इससे हम मूवमेंट कर सकते हैं। राइट साइड में भी जो स्क्रॉल बार है आपका वर्टिकल, उस पर से भी हम मूवमेंट करा सकते हैं। और साइड बार जो है उससे हम कोई भी प्रॉपर्टी वगैरह चेक करना है, प्रॉपर्टी because यहाँ पर हमें स्लाइड को चेंज करना है तो स्लाइड लेआउट, उसका ओरिएंटेशन बदलना, उसकी फॉर्मेट्स को चेंज करना, तो डायरेक्टली हम यही प्रॉपर्टी से कर सकते हैं। बट हम चाहें तो मेनू बार में जा करके ये काम भी कर सकते हैं। यहाँ से स्लाइड को कोई ट्रांजिशन वगैरह प्रोवाइड करना है, इफेक्ट देने हैं तो यहाँ से हम ट्रांजिशन इफेक्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ से एनिमेशन, हम स्लाइड में एनिमेशन देते हैं, एनिमेट कराते हैं स्लाइड को, और फिर स्लाइड को जो एनिमेट कराते हैं यहाँ से हम प्ले करके देखें तो जो it means जो एनिमेशन हम यहाँ से प्रोवाइड करेंगे उसका प्रीव्यू हम यहाँ से लेते रहेंगे। इस तरह से हम चेक करके अपने जो हमारे मनपसंद एनिमेशन है उसको हम उसके अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग उस पर सेट करते हैं। तो कहने का मतलब यहीं से हम कर सकते हैं, हमें बहुत अंदर जाने की ज़रूरत नहीं। जबकि हर जगह देखिए मास्टर के ऑप्शन यहाँ भी हैं, लेआउट के ऑप्शन यहाँ भी हैं, बट यहाँ भी अवेलेबल है, यहाँ से कर सकते हैं। स्टाइल चेक कर सकते हैं, यहाँ से गैलरी में जा सकते हैं, हम नेविगेटर यूज़ कर सकते हैं। अगर हमारे पास एक से ज़्यादा स्लाइडें हैं तो नेविगेट करने के लिए उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्लाइड में स्टेटस बार है जो आपके स्लाइड के बारे में उसका एग्जैक्ट पोजीशन ये सब बताता रहता है। स्लाइड को फिट करना, यहाँ क्लिक करके हम फिट कर सकते हैं, यहाँ जूम वगैरह हम बढ़ा सकते हैं। तो और हम आगे देखते हैं, जैसे फाइल है, मैंने आपको बताया कि लगभग आपका राइटर, कैल्क तथा इम्प्रेस में लगभग ऑप्शन सेम है, जो उससे डिफरेंट है उसको आप ज़्यादा करके तैयार कर लेंगे इम्प्रेस के लिए। और इस इम्प्रेस का एक आप नोट्स तैयार करेंगे, उसमें अलग विंडो से लिब्रे राइटर एंड कैल्क से जो डिफरेंट है वो आप इसमें नोट डाउन करेंगे, उसको यहाँ तैयार कर लेंगे। और जो राइटर से डिफरेंट है उसको कैल्क में आप कैल्क में जा करके तैयार कर लेंगे, और जो राइटर के इंपॉर्टेंट ऑप्शन है वहाँ से तैयार कर लेंगे, तो आसानी से आपकी तैयारी हो जाएगी। मैंने आपको पिछली क्लासेस में भी बताया कि अगर आपको ऑप्शंस को समझना है तो फाइल उसके मीनू को समझ लीजिए, बस उसके अंदर के ऑप्शंस आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे। Because अभी आप देखेंगे मैं जो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर दिखाऊंगा बताऊंगा, उसमें आप ज़्यादातर देख पाएंगे कि ये पूछा जाता है जैसे रिलोड ऑप्शन कहाँ प्रेजेंट है, किस मेनू में रिलोड ऑप्शन अवेलेबल है। तो जब आप इसको जानेंगे तभी आप बता पाएंगे कि फाइल में रिलोड ऑप्शन है। ये ज़्यादातर क्वेश्चन एमसीक्यू में पूछे जाते हैं, मल्टी चॉइस क्वेश्चंस में, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर मेनू के ऑप्शंस को एक बार आप जरूर देख लें, उसको अगर नोट कर सकते हैं तो नोट करके पढ़ें। कहने का मतलब जिस तरीके से आप उसे तैयार कर सकते हैं उस तरीके से आप उसकी पढ़ाई करिए। आप देखेंगे जैसे न्यू से नई फाइल ओपन होती है, इसको मैं पिछली क्लास में बता चुका हूँ, तो ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर याद कर लें। और जो शॉर्टकट्स हैं ये सब इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं, इसको आप नोट डाउन करके रखें। ये जो शॉर्टकट्स हैं आपके, ये आपके राइटर में भी यूज़ होते हैं, कैल्क में भी यूज़ होते हैं और इम्प्रेस में। तो एक ही बार आपको याद करना पड़ेगा, बार बार याद करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप एक चीज़ का विशेष ध्यान दें, जो ऑप्शन दूसरे विंडो में डिफरेंट होंगे वही पूछे जाते हैं कि ये इम्प्रेस के किस मीनू में पाए जाते हैं या ये कैल्क के किस मीनू में पाए जाते हैं। अगर वो सेम है तो बोथ ए एंड बी, इसलिए ज़्यादातर क्वेश्चंस के आंसर्स में बोथ ए एंड बी आता है और वो सही हो जाते हैं। इसलिए आप समझ करके, मैंने आपको बार बार बताया कि जब आप एग्जामिनेशन देने जाएं तो वहाँ आप कॉमन सेंस को यूज़ करें और अपनी पढ़ाई को ध्यान में रखते हुए आप वहाँ क्वेश्चंस को सॉल्व करें और एक अच्छा रिजल्ट आप प्राप्त कर पाएंगे अगर इसी तरीके से आप पढ़ते हैं तो।
आप देखें एडिट, जो एडिटिंग करने के ऑप्शन है जहाँ से हम एडिट करते हैं, undo, redo, cut, copy, paste, ये हर विंडो में आपको मिला हुआ है। तो हर विंडो में रटने की जरूरत नहीं, आप समझ करके पढ़ लेंगे तो आसानी से उसको आप सॉल्व कर पाएंगे। व्यू है, आप देखें यहाँ व्यू जो है, चूंकि हम स्लाइड पर अब काम कर रहे हैं तो स्लाइड का व्यू है, जैसे नॉर्मल स्लाइड अभी आप देख पा रहे हैं नॉर्मल स्लाइड है। आउटलाइन करेंगे तो आउटलाइन में आपका टेक्स्ट में लिख करके आ जाएगा, स्लाइड का एक सिंबल आपको मिल जाएगा और सब टेक्स्ट में ही दिखेंगे। ये है outline view. Note page view, तो नोट्स पेज हम आप देख पा रहे हैं शॉर्ट में आ गया, ये नोट पेज व्यू है। यहाँ हम अपने स्लाइड के बारे में कुछ भी लिख सकते हैं। ऐसे स्लाइड सॉर्टर है, अगर एक से ज़्यादा स्लाइड हम बनाए हैं तो इकट्ठा हम सारी स्लाइडों को देखना चाहें तो स्लाइड सॉर्टर व्यू करके देख सकते हैं। मास्टर स्लाइड करेंगे तो मास्टर स्लाइड का फॉर्मेट आ जाएगा और मास्टर स्लाइड में हमें फिर व्यू चेंज करना है। आप देख पा रहे हैं जो मैंने बनाया था वो सब गायब हो गया क्योंकि हम मास्टर स्लाइड ले लिए हैं। इसी तरीके से देखिए ये मास्टर स्लाइड जो होता है, हम एक स्लाइड में जो परिवर्तन करेंगे हमारी जितनी भी स्लाइडें होंगी, मास्टर स्लाइड का सबसे बड़ा मतलब यही है कि जो हम मेन स्लाइड चेंज किए तो सारी स्लाइडें उसी के अकॉर्डिंग जो फॉर्मेट में होगा वो फॉर्मेट सब स्लाइडों में लग जाता है। कभी कभी ये क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। तो हैंड आउट मास्टर, हर जो आपके तीनों व्यू हैं, स्लाइड व्यू, नोट्स व्यू और हैंड आउट व्यू, तीनों में मास्टर व्यू होते हैं। तो यहाँ से हम मास्टर के माध्यम से कोई भी काम जैसे हम कॉपी करके भी रख सकते हैं, वहाँ से हम एक मास्टर में मेन बना लें, हम अलग अलग स्लाइडों पर यहाँ से ले जा सकते हैं, फॉर्मेट्स वगैरह बदल सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम नॉर्मल व्यू पे आ जाते हैं तो यहाँ से हम व्यू को चेंज कर सकते हैं। मैंने आपको पिछली क्लासेस में भी बताया कि व्यू ऑप्शन का मतलब है शो कराना, व्यू मतलब देखना होता है। तो यहाँ से शो हाइड करने का काम हम कर सकते हैं। टूल बार्स में हम जो इंपॉर्टेंट टूल बार, जैसे जैसे मेरा वर्क होता है उस तरह से हम टूल बार को प्रेजेंट करते हैं और उसको यूज़ करते हैं, फिर उसको हम एब्सेंट कर देते हैं। तो यहाँ जो कुछ ऐसे टूल बार्स हैं जो प्रेजेंट है, जैसे स्टैंडर्ड है, ड्राइंग है, प्रेजेंटेशन। अगर हमें टेक्स्ट से कोई रिलेटेड वर्क करना है तो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग का हम ले लेंगे। जूम से रिलेटेड हमें टूल बार की जरूरत है तो जूम ले लेंगे। कुछ डिफ़ॉल्ट टूल बार अवेलेबल होते हैं जो आप देख पा रहे हैं। आप देखें स्टेटस बार आपका यहाँ नीचे दिख रहा है तो यहाँ प्रेजेंट है। स्लाइड पेन है, स्लाइड पेन इसे हम बोलते हैं, जिसको स्लाइड आउटलाइन मैंने बोला, वही स्लाइड पेन बोलिए, स्लाइड आउटलाइन बोलिए, नेविगेशन पेन बोलिए, तो ये है आपका स्लाइड पेन। इसी तरीके से हम यहाँ रूलर को शो हाइड कर सकते हैं, ग्रिड एंड हेल्पलाइन हम प्रेजेंट कर सकते हैं, स्नैपिंग करा सकते हैं, कमेंट को प्रेजेंट कर सकते हैं, साइड बार को हटा सकते हैं, लगा सकते हैं, स्लाइड लेआउट को हम चेंज कर सकते हैं, जो कि मैंने अभी आपको बताया। यहाँ से स्लाइड लेआउट प्रॉपर्टीज़ में जा करके आप चेंज कर लेते हैं। स्लाइड ट्रांजिशन एनिमेशन, आप ये देखिए ये चीज़ें जो हैं, जो ज़रूरी चीज़ें हैं स्लाइड को एनिमेट करने के लिए, ये बार बार पूछा जा सकता है कि एनिमेशन कहाँ होता है, तो एनिमेशन व्यू में होता है, स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन व्यू में होता है, style, gallery, navigator, colour bar, shift. देखिए आप यहाँ देखिए फिट विंडो जो है वो शिफ्ट के ऑप्शन नाम से है, तो शिफ्ट करना मतलब उसको फिट करना, तो ये भी आपके व्यू मेनू में होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप देख करके उसको पढ़ लें और नोट डाउन कर लें, जिससे आप किसी भी क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करने में प्रॉब्लम ना हो। अब इंसर्ट में आ जाते हैं, हमें कुछ भी लाना है, हमने बताया था इंसर्ट मतलब होता है प्रेजेंट करना, लाना होता है।
तो यहाँ से हम इमेज लाना चाहते हैं, ऑडियो वीडियो को इसमें इन्वॉल्व करना चाहते हैं, चार्ट प्रेजेंट करना चाहते हैं, टेबल्स करना चाहते हैं, मीडिया वगैरह लाना चाहते हैं, gallery, photo album. Photo album एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, ये भी बार बार पूछा जा सकता है, ये क्वेश्चंस आते हैं। फोटो एल्बम, देखिए फोटो एल्बम है क्या। फोटो एल्बम अगर हम लेते हैं तो हमने एक गैलरी में जा करके हम फोटो एल्बम का एक फोल्डर में 10, 20, 50 जो भी फोटोज़ हैं वो हम चुन लेते हैं, तो ऑटोमेटिक एक पहला स्लाइड बन के आता है, फोटो एल्बम का टाइटल, सब टाइटल आता है, और नेक्स्ट जो आते हैं सब एक एक फ़ोटो एक एक स्लाइड पर आ जाते हैं। तो इससे हम एल्बम क्रिएट कर सकते हैं। ऐसे object, shape, snap guide, text box, comment, ये सब शो हाइड कराना, फॉन्ट वर्क, हाइपरलिंक वगैरह करना, स्लाइड का नंबर करना, फील्ड वगैरह से आपको जा करके फार्मूला टाइप में यहाँ सीट स्लाइड नंबर है, टाइटल है, स्लाइड काउंट, ये सब हम प्रेजेंट कर सकते हैं। हेडर फुटर, ये सब हम इंसर्ट के माध्यम से ला सकते हैं। तो जो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं उसको आप ज़रूर याद करें। जैसे टेक्स्ट बॉक्स का शॉर्टकट पूछ लिया जाता है तो F2 होता है, कमेंट का शॉर्टकट पूछा जाता है बार बार, कंट्रोल अल्ट सी होता है, हाइपरलिंक का शॉर्टकट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं, उसको आप ज़रूर तैयार करके रखें। फॉर्मेट है, मैंने आपको फॉर्मेटिंग के बारे में बताया था, जो जिससे हम परिवर्तन कर सकें, कोई भी चेंजिंग कर सकें अपने टेक्स्ट में, अपने इमेज में, अपने जो भी हम पैराग्राफ में कोई भी परिवर्तन करते हैं जहाँ से वो फॉर्मेट होता है। तो फॉर्मेट से हम जाकर के फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, चाहे टेबल फॉर्मेट करना, इमेज फॉर्मेट करना, ऑब्जेक्ट शेप फॉर्मेट करना है, शेडोज़ वगैरह लगाना है, रोटेट करना है, फ्लिप करना है, कन्वर्ट करना है, अलाइन, अरेंज व्यवस्थित करना है, ग्रुप में करना है, तो सारा काम हम फॉर्मेट के माध्यम से जाकर के करते हैं। स्लाइड है, देखिए स्लाइड से रिलेटेड सारे वर्क हम यहाँ से कर लेते हैं। न्यू स्लाइड का शॉर्टकट जरूर पूछा जाता है, कंट्रोल प्लस एम होता है। नई स्लाइड लाना, डुप्लीकेट स्लाइड करना, आपका insert slide from file, file in file से हम स्लाइड लाते हैं, स्लाइड आउटलाइन भी लाते हैं। तो हम कई तरीके से स्लाइडों को प्रेजेंट कर सकते हैं। या लेआउट वगैरह चेंज करना है तो हम लेआउट बदल सकते हैं, जबकि आपने अभी प्रॉपर्टीज़ में देखा हम लेआउट कैसे लाते हैं। और स्लाइड हम यहाँ से भी लेआउट स्लाइड का हम यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं, या नया लेआउट लाना है तो हम कर सकते हैं व्यू से भी, ठीक है। तो आप देखें यहाँ लेआउट चेंज करना, स्लाइड को डिलीट करना, स्लाइड में बैकग्राउंड सेट करना, प्रॉपर्टीज़ वगैरह सेट करना, change slide master, slide master को बदलना, मास्टर बैकग्राउंड लगाना, हटाना, ऑब्जेक्ट देना, एलिमेंट्स प्रोवाइड करना, रीनेम करना स्लाइड को, ये सारे चीज़ें आपके यहाँ पर आती हैं। आप देखें स्लाइड ट्रांजिशन आपका यहाँ भी प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ और यहाँ में अंतर क्या है, यहाँ से स्लाइड ट्रांजिशन को लगाते हैं और यहाँ से हम उसको शो हाइड करने का वर्क करते हैं। तो ये हो गया स्लाइड, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है ये आपका। Jump to last edited slide का शॉर्टकट आप जरूर देख लेंगे, आप न्यू स्लाइड का शॉर्टकट जरूर देख लेंगे, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ज़्यादातर आप मीनू के अंदर जो ऑप्शन है उसको आप ज़रूर तैयार करेंगे, because इससे आपको कई सारे क्वेश्चंस मिल जाते हैं।
स्लाइड शो, अब देखिए स्लाइड जो हमने बनाया उसको हम शो कैसे कराते हैं। आप देखें स्टार्ट फ्रॉम फर्स्ट स्लाइड, पहली स्लाइड, अगर हमने 10 स्लाइड बनाया है, 5 स्लाइड बनाया, 2 स्लाइड बनाया, तो हम चाहते हैं पहली स्लाइड से मेरा शो हो, स्लाइड व्यू शो हो, तो उसका शॉर्टकट होता है F5। अगर हम जिस स्लाइड 10 स्लाइड में से अगर हम 5वीं स्लाइड को सेलेक्ट करके रखे हुए हैं, हम चाहते हैं उसी 25 स्लाइड मेरी केवल शो हो, तो उसके लिए हम स्टार्ट फ्रॉम करंट स्लाइड, उसका शॉर्टकट होता है शिफ्ट प्लस एफ फाइव। तो ये इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है। हम रिसर्च टाइमिंग का यूज़ कर सकते हैं, मेरी स्लाइड कितने टाइमिंग तक शो करती है, तो हम रिसर्च टाइमिंग का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ से कस्टम स्लाइड शो, अपने मन माफिक जो आपको पसंद, अपनी मनपसंद स्लाइड को अगर आपको शो कराना है तो कस्टम स्लाइड शो कर सकते हैं। और अगर आपकी स्लाइड शो की सेटिंग करना चाहते हैं, 20 स्लाइड है, 10 स्लाइड का आपका प्रेजेंटेशन है, बीच की 4 स्लाइड को आपको केवल शो करना है, तो आप यहाँ से स्लाइड शो सेटिंग पर जा करके स्लाइड शो करा सकते हैं। It means यहाँ से सारे शो करने के ही ऑप्शन है। जैसे हम देखिए स्लाइड शो करके दिखाते हैं आपको, ये मैंने किया, अब देखिए स्लाइड शो हो रही है और जो एनिमेशन हमने प्रोवाइड किया है उसी एनिमेशन के अकॉर्डिंग ये शो कर रहा है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टूल्स में जाएंगे, हमने बताया था टूल से हम कुछ भी हमें चेक करना है, स्पेलिंग ग्रामर चेक करना है, लैंग्वेज चेंज करना है, कुछ करेक्ट करना है, रिडैक्ट करना है, मिनिमाइज प्रेजेंटेशन करना है, या कलर रिप्लेसर करना है, रिप्लेस करना है कलर को, मीडिया प्लेयर यूज़ करना है, फॉर्म, माइक्रो बार बार पूछा जाता है, माइक्रो किस मेनू में होता है, तो माइक्रोज जो होता है आपका टूल्स मेनू में अवेलेबल होता है। कस्टमाइज ऑप्शंस, उसके शॉर्टकट्स जो भी आपके हैं उसको ज़रूर आप देख लेंगे। विंडो मैंने बताया था, यहाँ से हम न्यू विंडो, क्लोज विंडो, ये सारा काम हम कर सकते हैं। तो ये है आपका कंप्लीट इम्प्रेस। तो मीनू के अकॉर्डिंग आप उसकी पढ़ाई करिए और जो इम्पोर्टेंट है उसको आप तैयार करिए और विंडो से जो डिफरेंट है उसको इसमें तैयार करिए, आसानी से तैयार हो जाएगा और आप एग्जामिनेशन में बहुत ही अच्छा करके आएंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं LibreOffice Impress के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। आप देखें LibreOffice Impress में टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करने का अभी मैंने आपको बताया शॉर्टकट, तो कोई ज़रूरी नहीं कि क्वेश्चंस को रटने से आप, मैं तो एक फॉर्मेट आपको दिखा दे रहा हूँ क्वेश्चंस कैसे बनाए जाते हैं, आप उसी विंडो से अपने उसी एप्लीकेशन से सारे क्वेश्चंस को तैयार कर सकते हैं और ज़रूर समझें तो इसको भी आप स्क्रीनशॉट लेकर के तैयार कर सकते हैं। LibreOffice Impress में टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करने का शॉर्टकट अभी मैंने आपको बताया कि F2 होता है, तो आप देखिए यहाँ जो रेड में है वही आपका आंसर है, F2 होता है। आप नीचे आए, LibreOffice Impress में बुलेट एंड नंबरिंग का विकल्प किस मेनू में होता है, तो फॉर्मेट मेनू में मैंने अभी आपसे कहा कि मेनू के ऑप्शंस ज़रूर पूछे जाते हैं, तो फॉर्मेट मेनू में ही बुलेट एंड नंबरिंग, चूंकि ये फॉर्मेटिंग देना है हमें तो फॉर्मेट में होता है। आप देखिए थर्ड वाला है, in Impress press the shortcut key for send to back any shapes is, कहने का मतलब इम्प्रेस में किसी भी शेप को सेंड टू बैक के लिए शॉर्टकट की को हम कौन सी शॉर्टकट की प्रेस करते हैं, Send to back, bring to front जो अरेंज करने का तरीका है वो हम कैसे करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट प्लस माइनस करते हैं, तो ये आप उसमें सेंड टू बैक कर सकते हैं। तो सेंड टू बैक का ये शॉर्टकट हो गया आपका। आप देखें इम्प्रेस में सब स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की क्या है, तो control plus shift plus B जो होता है वो सब स्क्रिप्ट का शॉर्टकट इम्प्रेस में होता है। आप अगला देखें, इम्प्रेस में क्लियर डायरेक्ट फॉर्मेटिंग का विकल्प किस मेनू में होता है। क्लियर डायरेक्ट फॉर्मेटिंग वहाँ कहाँ से हम कर सकते हैं, फॉर्मेट मेनू से कर सकते हैं क्लियर डायरेक्ट फॉर्मेटिंग। मैं आप सबको ये सब बता चुका हूँ, तो इसलिए आप इम्प्रेस की विंडो से जो क्वेश्चंस तैयार करेंगे वो आपके ज़्यादा काम में आएगा, क्योंकि ये किसी तरीके से पूछा जा सकता है। ज़्यादातर आप देख पा रहे हैं मेनू के ऑप्शंस ही पूछे जाते हैं, तो इसमें फॉर्मेट सही आंसर है आपका। नेक्स्ट हम देख लेते हैं नई स्लाइड इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है। अभी मैंने आपको बताया कंट्रोल प्लस एम होता है न्यू स्लाइड प्रेजेंट करने का shortcut. Export direct as PDF, export direct as PDF एक यूनिक ऑप्शन है आपके लिब्रे ऑफिस का, को का विकल्प कहाँ मिलता है, देखिए पूछा जा रहा है, तो ये फाइल में मिलता है और आपके स्टैंडर्ड टूल बार दोनों में मिलता है। क्योंकि यहाँ पर फाइल मेनू नहीं है तो टूल बार दिया है, तो स्टैंडर्ड टूल बार में मिलता है, अभी मैंने आपको बताया था। प्रेजेंटेशन स्लाइड शो करने के लिए आप देख पा रहे हैं F5 होता है, अगर करंट पूछा गया होता तो शिफ्ट प्लस F5 कहते हैं आप। यदि आप इम्प्रेस प्रेजेंटेशन का विंडो क्लोज करना चाहते हैं तो कौन सा शॉर्टकट, देखिए चूंकि इम्प्रेस का विंडो कह रहा है तो वो क्लोज करने का शॉर्टकट होता है कंट्रोल डब्ल्यू। अगर लिब्रे ऑफिस से बाहर आने को बोलता तो हम करते कंट्रोल प्लस क्यू, तो आपका एग्जिट हो जाता। आप इम्प्रेस में स्लाइड का लेआउट बदलने के लिए किस मेनू का इस्तेमाल करते हैं? अगर हमें स्लाइड का लेआउट चेंज करना है तो स्लाइड मेनू में हम जाकर के लेआउट बदल लेते हैं। अब देखें टेक्स्ट अलाइनमेंट का विकल्प किस मेनू में आता है, तो देखिए फॉर्मेट से मतलब है तो फॉर्मेट मेनू में होगा, सीधी सी बात है। तो इसलिए मेनू के मतलब को समझें आप, मेनू ऑप्शन जो वर्ड मेनू नेम है उसको आप अच्छे से समझ लेंगे तो उसके ऑप्शंस आसानी से आप तैयार कर पाएंगे। देखिए क्वेश्चन है ट्वेल्थ नंबर का क्वेश्चन है, इम्प्रेस में किसी स्लाइड का लेआउट हो सकता है, कहने का मतलब इन टाइप की स्लाइड हो सकती है, इन टाइप का लेआउट प्रेजेंट कर सकते हैं आप, तो श्योर है सारी चीज़ें कर सकते हैं। टाइटल ओनली भी आता है, टाइटल कंटेंट भी आता है और टाइटल फॉर कंटेंट भी आता है, तो ऑल ऑफ these आप इसका भी ध्यान देंगे। ज़्यादातर ऑल ऑफ these के क्वेश्चन ही सही होते हैं, यदि आपको नहीं आ रहा है तुक्का लगाना है एमसीक्यू में तो ये आप लगा सकते हैं। इम्प्रेस में न्यूनतम व अधिकतम जूम साइज अभी मैंने आपको बताया कि मिनिमम फाइव होता है और मैक्सिमम थ्री थाउजेंड होता है, तो ये आंसर है इसका। इम्प्रेस में नया टेम्पलेट इंसर्ट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं, तो control plus shift plus N, ये न्यू टेम्पलेट लाने का आपका शॉर्टकट है।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं एक स्लाइड प्रेजेंटेशन के दौरान एक के बाद एक हाइपरलिंक को सिलेक्ट करने के लिए आप किस की को प्रेस करते हैं। तो टैब की जब होता है तो एक के बाद दूसरे को, दूसरे के बाद तीसरे को सेलेक्ट करने के लिए टैब की का इस्तेमाल करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। अगर आपके डेस्कटॉप पर भी किसी आइकन को सिलेक्ट करना है तो टैब का इस्तेमाल करके हम सेलेक्ट करते हैं। इम्प्रेस में सेव की गई फाइल का एक्सटेंशन नाम नेम क्या है? अभी मैंने आपको बताया कि इम्प्रेस में जो फाइल हम सेव करते हैं उसका एक्सटेंशन होता है dot O D P. O D P का पूरा नाम होता है ओपन डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेशन। स्लाइड को व्यवस्थित या सॉर्ट करने के लिए आप निम्नलिखित में से किसका उपयोग कर सकते हैं? तो हम स्लाइड पैन भी यूज़ करते हैं और स्लाइड सॉर्टर व्यू भी यूज़ करते हैं, तो इसलिए बोथ ए एंड we यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आप नेक्स्ट देखें, LibreOffice Impress में मैक्रोज कमांड किस मेनू में मिलता है? अभी मैंने आपको बताया कि LibreOffice Impress में मैक्रोज बार बार पूछा जाता है, तो टूल्स में मैंने अभी आपको बताया, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ आंसर आपका टूल्स मेनू हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, निम्न में कौन सा file format LibreOffice Impress में जोड़ा जा सकता है? तो ये सारे फॉर्मेट्स जोड़े जा सकते हैं, तो ऑल ऑफ अबव हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, किस ऑप्शन का उपयोग करने पर सभी स्लाइड एक साथ दिखाई पड़ती हैं? अभी मैंने आपको दिखाया भी कि स्लाइड सॉर्टर कर लेते हैं तो जितनी भी स्लाइडें आपके उसमें होंगी वो सारी स्लाइडें आपको स्लाइड सॉर्टर व्यू में दिख जाएंगी, because सारी स्लाइडें छोटी-छोटी होकर के दिखाई दे जाती हैं। क्वेश्चन है, स्लाइड ट्रांजिशन को हटाने के लिए हम निम्न लागू करते हैं। निम्न मतलब इनमें से हम क्या लागू करते हैं स्लाइड ट्रांजिशन को हटाने के लिए? तो साफ-साफ लिखा हुआ है नन ट्रांजिशन, तो नन कर देंगे, ट्रांजिशन ऑटोमेटिक हट जाएगा। नेक्स्ट है आपका, LibreOffice Impress में कौन सा अलाइनमेंट नहीं होता है? तो जस्टिफिकेशन नहीं होता है, ये जस्टिफिकेशन अलाइन आपके इम्प्रेस में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है आपका, LibreOffice Impress में निम्न में से कौन सा व्यू नहीं पाया जाता है? तो सारे पाए जाते हैं, नन ऑफ these, इसमें से ऐसा कोई नहीं है जो ना पाया जाता हो। नॉर्मल भी पाया जाता है, आउटलाइन व्यू भी पाया जाता है और नोट्स व्यू भी पाया जाता है। मैंने तीनों व्यू करके आपको दिखाए हैं अभी विंडो में। LibreOffice Impress में स्लाइड सॉर्टर किस मेनू में पाया जाता है? तो स्लाइड सॉर्टर अभी मैंने आपको बताया कि व्यू मेनू में, चूंकि हम क्या करते हैं व्यू ही देखते हैं, हम उन स्लाइडों को व्यू कराना है हमें छोटे-छोटे में, तो हम व्यू मेनू में जाएंगे। सीधी सी बात, मैंने उसके मीनिंग समझने के लिए आपसे बताया है कि अगर मीनिंग को समझते हुए आप कोई भी क्वेश्चंस पढ़ेंगे, तैयार करेंगे तो आसानी से सारे ऑप्शन आपको तैयार हो जाएंगे। अब हम कुछ ट्रू फॉल्स के क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। इम्प्रेस में line, rectangle, ellipse are tools drawing tool bar में मिलते हैं। मैंने आपको बताया अभी विंडो में कि लाइन, रेक्टेंगल, इलिप्स या उससे रिलेटेड जो भी हम ड्राइंग करते हैं, कलर करना, आउटलाइन करना, ये सारा काम हम ड्राइंग टूल बार से करते हैं। तो आपका सही आंसर है ट्रू, यहाँ पर ट्रू हो जाएगा। इम्प्रेस में alt plus shift plus C से कमेंट इंसर्ट कर सकते हैं। अभी मैंने आपको बताया कमेंट इंसर्ट करने का शॉर्टकट आप जरूर तैयार कर लेंगे।
कमेंट को इंसर्ट करना है, यहाँ पर कमेंट को इंसर्ट करना है, सो हाइड करने की बात नहीं हो रही है, तो alt plus shift plus C ही होगा true answer. Custom slide show से आप अपनी मनपसंद स्लाइड शो कर सकते हैं, ट्रू होगा, because अभी मैं आपको विंडो में बता के आया हूं कि कस्टम स्लाइड शो से हम अपने मन माफिक अपने पसंद की स्लाइड को शो करा सकते हैं। इम्प्रेस प्रेजेंटेशन प्रोग्राम में स्टेटस बार को हाइड किया जा सकता है, यस हाइड किया जा सकता है। व्यू मेनू से जाकर के हम स्टेटस बार को हाइड कर सकते हैं। एक छिपी हुई स्लाइड एक स्लाइड है जिसे स्लाइड शो चलाने के दौरान दर्शकों को नहीं दिखाया जा सकता। यहाँ ट्रू है क्योंकि जब हम किसी भी स्लाइड को हाइड कर देते हैं तो वो स्लाइड आपके स्लाइड शो में प्रदर्शित नहीं होती है। नेक्स्ट है आपका, यदि आप एक मास्टर स्लाइड में एक ग्राफिक जोड़ते हैं तो यह आपकी प्रस्तुति की हर स्लाइड पर दिखाई देगा। जब मास्टर स्लाइड हम लगाएंगे उसमें जो इफेक्ट आता है वो ऑटोमेटिक सारी स्लाइडें जितनी भी स्लाइडें होंगी सब पर वो इफेक्ट लागू हो जाएगा, इसलिए आंसर आपका ट्रू है। LibreOffice Impress में एक प्रस्तुति में केवल एक मास्टर स्लाइड हो सकता है, से आप फॉल्स करेंगे इसको, एक से ज़्यादा हो सकते हैं इसलिए इसको फॉल्स कर दिया। नेक्स्ट है आपका स्लाइड एनिमेशन ट्रांजिशन के समान है लेकिन वह सिंगल स्लाइड में व्यक्तिगत एलिमेंट पर लागू किया जाता है। हाँ, जो स्लाइड ट्रांजिशन होता है वो पूरे बैकग्राउंड पर लगता है और जो एनिमेशन होता है, हम एनिमेशन लगाते हैं वो अलग-अलग एलिमेंट पर हम लागू करते हैं, तो ये आपका विकल्प ट्रू है। नेक्स्ट आप देख लें, LibreOffice Impress में कस्टम पेज स्टाइल नहीं बना सकते, बना सकते हैं, इसलिए ये आंसर आपका फॉल है। एक आप ट्रिक भी जान लें, यदि नहीं, अगर आप तुक्का लगाना चाहते हैं और आपके ट्रू फॉल्स में नहीं वर्ड आ रहा है, नहीं शब्द आ रहा है, नॉट आ रहा है, तो ज़्यादातर कंडीशन में वो फॉल्स होते हैं। बट तुक्का आप कभी भी लगाएं जब आपको वो क्वेश्चंस एकदम से ना आ रहे हों तब। अगर आप सोच समझ करके उसको लगाएंगे, हो सकता है आपको क्वेश्चंस याद आ जाएं तो आप उसको अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। लेकिन जब नहीं आ रहा है तो आपका अगर नॉट मिलता है तो वो क्वेश्चंस आप सॉल्व करें, अन्यथा आप ज़्यादातर ट्रू ही करें। LibreOffice Impress में इमेजेस के एक सेट से एक फ़ोटो एल्बम बना सकते हैं। आमतौर पर प्रति स्लाइड एक फ़ोटो के साथ आता है। तो अभी ट्रू है ये, ये अभी मैंने बताया आप लोगों को, फोटो एल्बम को अच्छे से बताया, समझाया आपको, तो ये आंसर आपका ट्रू है। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आंसर थे जिसमें हमने शॉर्टकट से रिलेटेड तथा मेनू से रिलेटेड, उसके जो इम्प्रेस के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आंसर आपको बताए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको आप ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। और ये, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर उस स्टूडेंट के लिए जो ट्रिपल सी की तैयारी कर रहा है, उसका एग्जामिनेशन नज़दीक है, तो वो अगर इसे केयरफुली देख लेगा पूरा और उससे तैयारी कर लेगा तो फिर LibreOffice Impress से एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप सॉल्व करके ना आओ एग्जामिनेशन में।
आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बिकॉज आगे जो इम्पोर्टेंट वीडियोस मैं डालूंगा उसे आप तभी प्राप्त कर पाओगे जब आप सब्सक्राइब किए रहोगे तथा बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर प्राप्त होता रहे। तो आज की क्लास के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।